नमस्कार दोस्तों, मैं विमलेश गौतम और आप देख रहे हैं ट्रिपल BBB Overseas. दोस्तों, अभी हमारे पास में चार अलग अलग पोजीशंस आई हैं और ये पोजीशंस SPASS वीज़ा के लिए हैं। रिक्वायरमेंट रहेगी सेल्स मैनेजर की। सेल्स मैनेजर में सैलरी काफ़ी अच्छी है, 2500 से 3500 के बीच में सैलरी है और इसमें रिक्वायरमेंट रहेगी कैंडिडेट को कम से कम पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, कोई भी Degree होना चाहिए उनके पास में बैचलर Degree होना चाहिए कंपलसरी है और एक्सपीरियंस कंपलसरी है, हाईली मोटिवेटेड हो, गोल ओरिएंटेड ओरिएंटेड होना चाहिए और can go attitude होना चाहिए, स्ट्रॉन्ग एनालिटिकल स्किल होना चाहिए, कम्युनिकेशन स्किल अच्छी होना चाहिए और लीडरशिप स्किल्स होना चाहिए, गुड ऑर्गेनाइजेशन स्किल्स होना चाहिए। सो दोस्तों, ये जो रिक्वायरमेंट है बेसिक रिक्वायरमेंट है किसी भी सेल्स मैनेजर के लिए। पर्सनालिटी, कम्युनिकेशन स्किल्स, एटीट्यूड, ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। फाइव ईयर का एक्सपीरियंस हो, सैलरी 2500 से 3500 के बीच में सैलरी रहेगी और इसमें से मेनली उनको सिंगापुर का मार्केट देखना होगा और जैसे उनको एक्सपीरियंस हो जाएगा बाद में हो सकता है कि दूसरी और कंट्री का मार्केट देखना पड़ सकता है, लेकिन पहले शुरुआत में उनको मेनली हमारा फोकस रहेगा कि उनको सिंगापुर मार्केट देखना होगा। सेल्स मैनेजर की रिक्वायरमेंट है 20 साल से लेकर 40 साल के बीच में एज हो, 44 हो, 45 हो तो भी अप्लाई कर सकते हैं। Degree कंपलसरी है, फाइव ईयर का एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। दूसरी रिक्वायरमेंट है Accounting Executive की रिक्वायरमेंट है, सैलरी 2500 से 3500 के बीच में सैलरी है और इसमें रिक्वायरमेंट रहेगी Diploma हो अकाउंटिंग में या फिर बैचलर Degree हो अकाउंटिंग में, दोनों ही इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और उनको अकाउंटिंग का, फाइनेंस का रिलेवेंट एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है, पॉजिटिव एटीट्यूड होना चाहिए, कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होना चाहिए और प्रोफेशनल मैनर में काम करना उनको आना चाहिए और उनको accounts payable, accounts receivable and general ledger के ऊपर काम करना आना चाहिए। दोस्तों, ये रिक्वायरमेंट सिंपल रिक्वायरमेंट है, तीन साल का एक्सपीरियंस चाहिए। कोई भी कैंडिडेट जो मिस अकाउंटिंग का प्रॉपर नॉलेज हो, एक्सपीरियंस हो, इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू में क्वालिफाई, उनको इंटरव्यू क्वालिफाई करना होगा। मेल कैंडिडेट, फीमेल कैंडिडेट दोनों अप्लाई कर सकते हैं। 20 साल से लेकर 40 साल के बीच में एज होना चाहिए। अगर ज़्यादा हो तो एक्सपीरियंस ज़्यादा होगा तो वो भी एक्सपीरियंस के हिसाब से एज 44 तक भी ली जा सकती है। कोई भी candidate, male female graduate candidate accounting का तीन साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस होना चाहिए, एसएपी का नॉलेज होना चाहिए और उनको तीन साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस सेम फील्ड में होना चाहिए, अपने फील्ड का उनको काम आना चाहिए। और ये जो एक्सपीरियंस रहेगा, एक्सपीरियंस के हिसाब से इंटरव्यू क्वालिफाई करना होगा, सैलरी निगोशिएशन इंटरव्यू के बेस पर रहेगा। दोस्तों, नेक्स्ट रिक्वायरमेंट रहेगी हमारे पास में Operation Manager की। Operation Manager में भी सैलरी काफ़ी अच्छी सैलरी है, 5000 सिंगापुर डॉलर से लेकर 8000 सिंगापुर डॉलर के बीच में सैलरी होगी। इसमें रिक्वायरमेंट रहेगी कोई भी कैंडिडेट जिसको कम से कम आठ साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, वो भी मैनेजरियल लेवल पे उन्होंने एक्सपीरियंस मीन्स काम किया हो मैन पावर सर्विसेज में, और उनके पास में बेसिक लाइसेंस होना चाहिए, सी सी ई आई और के ए एच का लाइसेंस होना चाहिए, कोई भी Degree होना चाहिए उनके पास में, Degree के साथ में उनको आठ साल का एक्सपीरियंस कंपलसरी है, कम्युनिकेशन अच्छी होना चाहिए और एचआर फील्ड का उनको नॉलेज बहुत अच्छे से होना चाहिए, कम्युनिकेशन ऐसे अच्छा हो, मल्टी कंट्री क्लाइंट्स को वो डील कर सकें जिसमें से चाइनीज हो, मलेशियन हो उनकी, उनसे भी डीलिंग करना पड़ेगा उनको, और कंप्यूटर को उनको डीपली नॉलेज होना चाहिए, जिसमें से उनको M S office Excel proper आना चाहिए, उसमें से जो फॉर्मूलेज होते हैं लेटेस्ट जो भी उनको रिपोर्ट तैयार करनी होती है उसके हिसाब से उनको प्रॉपर डीप नॉलेज होना चाहिए। अगर कोई भी कैंडिडेट रिलेवेंट कैंडिडेट है, अगर उसको एक्सपीरियंस है, Degree है और उसको मल्टीपल कंट्रीज़ में, जैसे चाइनीज़ को चाइनीज़ में कैसे बात करेंगे, मलेशियन से कैसे बात करेंगे, उनसे डीलिंग करनी हो, उसका नॉलेज होना चाहिए, अनुभव भी होना चाहिए उनको, ऐसे कैंडिडेट को हम प्रोसेस कर सकते हैं। इसमें सिर्फ एक ही वैकेंसी की रिक्वायरमेंट है, मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट रिक्वायरमेंट है असिस्टेंट सुपरवाइजर की। असिस्टेंट सुपरवाइजर की रिक्वायरमेंट है, ये एक किचन में मिस रेस्टोरेंट में रिक्वायरमेंट है, होटल के रेस्टोरेंट में। सो, यहाँ पर जो रिक्वायरमेंट रहेगी मेल कैंडिडेट की रिक्वायरमेंट है और कैंडिडेट को कम से कम पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। सैलरी काफ़ी अच्छी है, 2500 से 3500 के बीच में सैलरी होगी और उनको पाँच साल का रिलेवेंट फील्ड का एक्सपीरियंस होना चाहिए और लॉन्ग टाइम काम करने की कैपेसिटी होना चाहिए। खासतौर से वीकेंड के दिन तो उनको एक्स्ट्रा काम करना पड़ सकता है। पोलाइट मैनर हो मैनर हो एनर्जेटिक हो और हार्ड वर्किंग होना चाहिए, सेल्फ डिसिप्लिन होना चाहिए, सेल्फ मोटिवेटेड होना चाहिए। सो, दोस्तों ये रिक्वायरमेंट है, बेसिक रिक्वायरमेंट है। चार अलग अलग टाइप की पोजीशंस हैं। सेल्स मैनेजर एक रिक्वायरमेंट है, सैलरी 2500 से 3500 के बीच में। Accounting एग्जीक्यूटिव की रिक्वायरमेंट 2500 से 3500 के बीच में सैलरी है, एक पोजीशन है, मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। और ऑपरेशंस मैनेजर में मेल कैंडिडेट अप्लाई करेंगे, पाँच फाइव थाउजेंड से एट थाउजेंड के बीच में सैलरी है और कम से कम पाँच साल आठ साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए उनको। और अकाउंट असिस्टेंट सुपरवाइजर की रिक्वायरमेंट है जिसमें सैलरी दो हज़ार सात सौ से लेकर तीन हज़ार पाँच सौ, दो हज़ार पाँच सौ से लेकर तीन हज़ार पाँच सौ के बीच में सैलरी है, इसमें पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। इन सभी प्रोफाइल्स में पाँच पाँच साल का एक्सपीरियंस चाहिए, लेकिन जो Operation Manager है उसमें आठ साल का एक्सपीरियंस कम से कम होना चाहिए, रिलेवेंट एक्सपीरियंस होना चाहिए। और जो लाइसेंस मांगा गया वो लाइसेंस उनके पास में होना चाहिए और मल्टीपल कंट्रीज़ में जो क्लाइंट है उनसे, उनके साथ में कैसे डील करना है उसके हिसाब से उनको नॉलेज होना चाहिए। दोस्तों ये चारों पोजीशंस काफ़ी अच्छी हैं, बड़ी पोजीशंस हैं और उसमें ऑब्वियसली क्लाइंट की जो रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से पहले वो सिंगापुर एक्सपीरियंस को फोकस करेंगे। अगर उनको रिलेवेंट सिंगापुर एक्सपीरियंस मिल जाएंगे, कैंडिडेट मिल जाएंगे तो डेफिनेटली पहली प्रायोरिटी सिंगापुर एक्सपीरियंस पर जाएगी। और कोई भी कैंडिडेट जिसने पहले सिंगापुर में काम किया हो और अभी वो इंडिया में है, उनके पास में सिंगापुर का एक्सपीरियंस हो तो वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, उनको भी कंसिडर किया जा सकता है। उसके बाद में अगर जैसे miss second priority Indian experience को भी दी जा रही है, इस रिक्वायरमेंट में, इस वैकेंसी में इंडियन कैंडिडेट को भी प्रोसेस किया जा सकता है, क्योंकि वैकेंसी हमारे पास में आई है, it means कि कैंडिडेट को प्रोसेस किया जा सकता है। शॉर्टलिस्टिंग होने के बाद में इंटरव्यू लाइनअप होगा। इंटरव्यू अगर किसी का शॉर्टलिस्टिंग होता है तो डेफिनेटली उनका प्रोसेस आगे उनकी टैलेंट के ऊपर डिपेंड करेगा। शॉर्टलिस्टिंग होने का मतलब है कि हमारे पास में अगर 10 एप्लीकेशंस हैं और उसमें से अगर सिंगापुर के एक्सपीरियंस वाले बंदे नहीं मिले तो फिर इंडियन कैंडिडेट को प्रायोरिटी दी जाएगी और सैलरी में थोड़ा फेरबदल हो सकता है क्योंकि सिंगापुर में सैलरी सिंगापुर कैंडिडेट के लिए थोड़ी ज़्यादा होती है और यहाँ पर इंटरव्यू के बेस पर डिस्कस किया जाएगा। सैलरी अभी हम क्लियर नहीं कर पाएंगे, जो रेंज दी गई है इस रेंज के बेस पर होगा, लेकिन इंटरव्यू में ये नेगोशिएट हो सकती है। सो दोस्तों, जो भी रिक्वायरमेंट हमने शेयर की हैं सभी की एक एक वैकेंसी है और इसमें से कोई भी रिक्वायरमेंट आती है, एक वैकेंसी होती है उसके अगेंस्ट में दो या तीन डॉक्यूमेंट्स होते हैं, तो डेफिनेटली इसमें कंपटीशन काफ़ी टफ होता है। तो कोई भी कैंडिडेट जो रिलेवेंट एक्सपीरियंस वाला हो और उसको फील होता है कि अगर ये वैकेंसी उसके काम की है, तो तुरंत हमारी टीम को कॉन्टैक्ट करें, डॉक्यूमेंटेशन वाला पार्ट करें, डॉक्यूमेंट्स पूरे सबमिट करें और इंटरव्यू की प्रिपरेशन करें, क्योंकि ये रिक्वायरमेंट हमारे पास में बहुत अर्जेंट है। अर्जेंट का मतलब है कि अगर हम दो या तीन दिन के अंदर डॉक्यूमेंट देंगे तो ही इसमें क्लोज हो पाएगा, क्योंकि उसके अगेंस्ट में और दूसरे बंदे तुरंत रेडी हो जाएंगे, तो डेफिनेटली उनको प्रायोरिटी दी जाएगी। दोस्तों, ये वैकेंसी अभी हमारे पास में आई है, ऐसी वैकेंसी फ्यूचर में भी आती रहेगी। तो कोई भी कैंडिडेट अगर इन प्रोफाइल्स में है तो वो हमारी टीम को कॉन्टैक्ट करके पहले से प्रोसेस को रेडी कर सकते हैं, जिससे कि जब भी हमारे पास में इस टाइप की वैकेंसी आई, सेकेंड डे हम उनका डॉक्यूमेंट या सेम डे उनका डॉक्यूमेंट हम आगे फॉरवर्ड कर देंगे, जिससे कि उनको वो अपॉर्चुनिटी मिल जाए। दोस्तों, वैकेंसी कैसे लेके पसंद आई तो अपने दोस्तों फॉरवर्ड करें, जिससे रिलेवेंट लोग इसका लाभ ले सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए। हमारे वीडियोस को लगातार देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी वाला ऑप्शन जरूर दबाएं, जिससे कि आपको आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेंगे। धन्यवाद।